Rahim, welcome to my channel study room. मेरा जो टॉपिक है वो है gradient. Gradient किस तरह मालूम करते हैं। अच्छा, इसके लिए हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि कोई हम अपनी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई डेली लाइफ एग्जाम्पल में से। अब फ़र्ज़ करें कि कोई रोड है, कोई रोड है और उस पे से आपकी कार जो है वो ड्राइव करते हुए जा रहे हैं। बहुत सी रोड्स ऐसी आती हैं जिसमें slope होता है, जो स्टीपनेस होती है वो सपोज़ करें कि ये slope आ गया। अब ये यहाँ पर ये आपने ड्राइव करा, अब ये ड्राइव करते हुए ये कार आपकी इस पॉइंट पे जब पहुँच रही है, इस पॉइंट पे जब ये कार पहुँची, ये अगेंस्ट the gravitational force हो रहा है। यहाँ से यहाँ तक जो कार गई, इसने कुछ डिस्टेंस कवर किया, कुछ हाइट गेन करी है यहाँ से यहाँ तक। इस वाले ये जो हॉरिजॉन्टल है, जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसको मैं कहती हूँ कि ये एक्स एक्सिस है, इसको मैंने कहा एक्स एक्सिस है। अब ये जो कार ने जो हाइट गेन करी है यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, ये इसको ये वर्टिकल एक्सिस पे है, ये वर्टिकली इसने हाइट गेन करी है और यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टली। पहले कार यहाँ थी, ये है पॉइंट और ये है। हमें क्या मालूम करना है, हमें slope मालूम करना है। ये जो slope की मेजरमेंट होती है असल में यही gradient होता है। Gradient, gradient कहा जाए, इसको हम एम से भी वो करते हैं रिप्रेजेंट, और slope कहूँ। अच्छा, अब ये कह रहे हैं हमसे कि अगर कार यहाँ पर थी, एक पॉइंट है ये, जब कार यहाँ थी, इस पॉइंट पे अगर मैं कोऑर्डिनेट्स देखती हूँ हॉरिजॉन्टल कोऑर्डिनेट में एक्स एक्सिस पे, तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है एक्स वन, और वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा वाई वन। इस वक्त हाइट बिल्कुल नहीं है, ज़ीरो हाइट है। अब कार आगे बढ़ी, कार एक हाइट पे पहुंच गई, जिस हाइट पर ये पहुंची है, इस इधर यहाँ पे पहुंच के ये एक्स टू, यहाँ पे इस पॉइंट पे एक्स क्या हो जाएगा एक्स टू हो जाएगा। जब इसने एक हाइट गेन कर ली, इसने एक हाइट गेन कर ली है और यहाँ पर कुछ रन भी हुआ है, राइजिंग भी हुई है। इस हाइट को हम कह रहे हैं राइजिंग, इधर क्या हो रही है राइजिंग हो रही है, और ये क्या हो रहा है ये रन हो रहा है। इस पॉइंट पे एक्स कोऑर्डिनेट जो है एक्स टू हो जाएगा और जो हाइट गेन करी है वाई कोऑर्डिनेट, ये वाई एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट मैं कहूँगी वाई टू है। आपको समझ में आ रहा होगा बहुत अच्छी तरह। एक दफ़ा फिर मैं रिपीट कर रही हूँ, हमने अगर एक स्ट्रेट लाइन पे जा रहे हैं, ये रोड है, स्ट्रेट रोड है, लेकिन यहाँ पर एक slope आ गया है। अब इस slope को मैंने मेजर करना है। कार जो है जब यहाँ पर थी इस पॉइंट पे, तो यहाँ पर x क्या है, सपोज करें अभी x वन जो है वो ज़ीरो है, y, y क्या है, y है एक हाइट, y coordinate से हम कह रहे हैं, तो यहाँ पर तो y zero है तो y one है, x one Y one से डिनोट किया। और अब कार जो है, कार ने एक हाइट जो है वो गेन कर ली है, इसको हमने राइजिंग कहते हैं। और यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टली जो एक्स एक्सिस पे इसने डिस्टेंस कवर किया वो रन हो जाएगा। इसको ऐसे समझ लें, ये कार जो है ये मेरा एक्स एक्सिस है, कार इस पॉइंट पे है। अब इसने यहाँ पे आके ये वाई एक्सिस है, ये वाई एक्सिस हो जाएगा। अब इस पॉइंट पे आके कार जो है इसने कुछ हाइट गेन करी। ये इस हाइट को हम अपने इस पूरे फॉर्मूले में हम ये कहते हैं कि ये है slope किसके बराबर होता है, slope है राइजिंग अपॉन रन। राइजिंग क्या है? राइजिंग ये जो हाइट इसने गेन करी है इसको राइजिंग कहेंगे, और ये जो है, ये जो इसने डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का कवर किया है ये रन हो जाएगा। अच्छा, इस पॉइंट पे जब इसने हाइट स्टार्ट करी, राइज होना स्टार्ट लिया है, ये मेरा हो गया एक्स वन और वाई कोऑर्डिनेट क्या है, इधर ज़ीरो है तो इसको मैं वाई वन कह रही हूँ। अब जब इसने हाइट गेन कर ली है, एक राइजिंग इसने यहाँ तक जो राइज हुआ है, कार जो हुई है, तो फिर इधर एक्स कोऑर्डिनेट, ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, इस पॉइंट पे जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है एक्स टू और वाई जो राइज जितना हो गया है वो वाई कोऑर्डिनेट, तो ये हो जाएगा वाई टू। अब हम हमने आगे इसी फॉर्मूले को देखते हुए हमने अपने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जो हमारी बुक में है। बुक मैं आ, पता है आप लोगों को Oxford seventh edition newsyllabus mathematics book two करती हूँ और चैप्टर नंबर जो टू है उसके स्टार्ट से पहले मैंने ये कहा कि मैं आपको ये gradient से रिलेटेड बता दूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि आखिर क्या है, gradient है क्या। अब राइजिंग क्या है? राइजिंग ये है, इसने जब इसकी हाइट ज़ीरो थी वहाँ से जब इसकी हाइट वाई टू पे पहुँच गई तो वो डिफरेंस, तो ये क्या है, वर्टिकली, वर्टिकल एक्सिस है ना, ये वाई एक्सिस है, वर्टिकली इसमें डिफरेंस आ रहा है, तो वर्टिकल चेंज, इसका फॉर्मूला क्या है, vertical change divided by horizontal change, और हॉरिजॉन्टल चेंज कितना आ रहा है। slope जो है इसको हम एम से डोनेट करते हैं और इसका जो होता क्या है, इस तरह आपको मैं एक दफ़ा फिर रिपीट करती हूँ कि जैसे कि एक एग्जाम्पल मैंने कार की ली है कि एक स्ट्रेट लाइन पे जा रही थी, लेकिन इस पॉइंट से हमारा slope स्टार्ट हो गया। इस पॉइंट पे आके इसने एक हाइट अचीव कर ली है। जब इसने हाइट बिल्कुल भी नहीं थी, ज़ीरो थी, तो वो पॉइंट मैंने कह दिया एक्स वन और वाई वन है। अब यहाँ पर जब इसको एक हाइट मिल गई, यहाँ पर आके एक्स टू और वाई टू, वाई टू कितना है ये, अब ये जो डिफरेंस है जो इसने हाइट गेन कर ली है मेरा राइजिंग है, जो वर्टिकली चेंज आ रहा है वो राइजिंग है, और जो डिस्टेंस कवर किया, जो एक्स एक्सिस पे जो हॉरिजॉन्टली इसने डिस्टेंस कवर करता है वो रन है। तो मेरा फॉर्मूला क्या है, slope बराबर होता है राइजिंग अपॉन रन, जितनी हाइट इसने अचीव करी है और जितना इसने डिस्टेंस कवर किया है, तो vertical change upon horizontal change. इसको ऐसे भी कह सकते हैं y2 minus y1 upon x2 minus x1। अब हम एक और चीज़ देखते हैं, हमारी ये जो है हमारे पास क्या है, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है y is equal to m x plus c। लेकिन ये m और c ये जो होते हैं ये कांस्टेंट होते हैं, ये कांस्टेंट टर्म्स हैं। M जो है ये यही slope है, इसको ये जो slope मैंने मालूम किया है इसको m भी कहते हैं, gradient m से डिनोट करते हैं, और ये है slope. अच्छा, अब कांस्टेंट है, अब c क्या है, c जो होता है ये y intercept होता है। c क्या होता है, y intercept है। अब ये हम कैसे मालूम करते हैं c? सपोज करें कि ये एक लाइन है, ये एक लाइन है, जब भी कोई लाइन इंटरसेक्ट करती है वर्टिकल एक्सिस पे, y coordinate जो होते हैं इसके, तो अब सपोज करें यहाँ पे x है कुछ और x अगर मैं कहती हूँ कि यहाँ पे x है और जो y होगा, जो भी कुछ है x या y, तो जो y coordinate है ये जो है इसको हम c कहेंगे। कोई भी लाइन जब इंटरसेक्ट करती है y coordinates को y axis पर, तो जो y coordinates होते हैं उसको हम c कहते हैं। दोबारा सुन लें कि कोई भी लाइन अगर वो इंटरसेक्ट करती है किसी भी y axis पर, y axis पर इंटरसेक्ट कर रही है लाइन, तो जो y coordinate है, ये जो y coordinate होता है ये c है, इसको हम y intercept कहते हैं। अच्छा, अब है कुछ बातें। slope तो आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह समझ लिया कि slope Kya hota hy, लेकिन ये कब पॉजिटिव कब नेगेटिव होता है, हमें ये मालूम कर, बताना है कि slope जो है कब पॉजिटिव होता है और कब नेगेटिव होता है। slope का फॉर्मूला मुझे पता है, इसको हम इस तरह से देख लेते हैं। सपोज करें कि ये है पॉइंट, ये पॉइंट है और इधर ये इस वक्त सिर्फ रन हो रहा है और राइजिंग नहीं है। अभी आप जो हैं अपनी कार आपने ड्राइव करी, अब ये यहाँ पे सिर्फ रन करा है लेकिन अभी कोई भी हाइट गेन नहीं करी है, तो ये इधर क्या हो जाएगा, जब इसको मैं थीटा कहती हूँ और ये है slope, सही। अच्छा, थीटा एंगल, अभी इस वक्त एंगल बिल्कुल भी गेन नहीं करा है, इस वक्त ये है ज़ीरो डिग्री। जब ज़ीरो डिग्री है तो slope हमारा क्या आएगा, उस वक्त हमारा slope भी ज़ीरो हो जाएगा। Slope होता क्या है, slope होता है, slope है राइजिंग अपॉन रन। अब राइजिंग कितनी है, राइजिंग तो है ही नहीं, राइजिंग ज़ीरो है। ज़ीरो डिग्री पे ज़ीरो किसी से भी ज़ीरो, आपने डिस्टेंस जितना भी कवर करेंगे, चाहे वन हो टू हो कुछ भी हो, तो जितना भी आपने रन करा है लेकिन वो slope जो आएगा वो ज़ीरो ही आएगा। Slope कितना आएगा, ज़ीरो ही आएगा। अच्छा, अब ये कह रहे हैं दूसरी बात, अगर ये, अब ये है, ये इसको मैं कहती हूँ ये मेरा फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये होता है सेकंड, ये होता है थर्ड और ये होता है फोर्थ। अच्छा, अब ये जो है, अब एंगल कुछ बनाया इसने, कुछ हाइट गेन करी, अभी फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, अभी यहाँ से यहाँ तक जाने में इसने कुछ एंगल बना लिया है। अब सपोज करें ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में जब भी होगा तो एक्स भी पॉजिटिव है और वाई भी पॉजिटिव जा रहा है, तो हमारा slope जो है वो भी पॉजिटिव ही आएगा। फर्स्ट क्वाड्रेंट में slope कैसा आता है, पॉजिटिव आता है। अब ये कह रहे हैं कि इसने हाइट इतनी गेन करी, इसने हाइट इतनी गेन करी कि 90 डिग्री का एंगल बना लिया। कितना बना लिया, 90 डिग्री का एंगल। अभी ये कह रहे हैं कि ज़ीरो था, अभी ज़ीरो था, फिर इन्होंने बताया कुछ हाइट गेन करी, जितनी भी करी होगी 30 डिग्री, 45, 40, 50, जितनी भी करी 90 से कम है, तो क्या है, पॉजिटिव ही होगा, क्योंकि एक्स भी पॉजिटिव है और वाई भी पॉजिटिव है, तो ये पॉजिटिव slope आएगा, slope पॉजिटिव आएगा। अब ये कह रहे हैं कि अगर वर्टिकली हाइट हो गई, बिल्कुल 90 डिग्री पे हो गई है, तो slope क्या होगा, राइजिंग अगर हम कह रहे हैं 90 डिग्री है तो रन कितना होगा, रन कुछ भी नहीं होगा, रन ज़ीरो होगा। इधर रन कितना है, ज़ीरो है, क्योंकि इधर डिस्टेंस कवर नहीं हो रहा, इधर हाइट है सिर्फ, इधर ये जो है ये ज़ीरो पे होगा। तो 90 से कोई भी चीज़ ज़ीरो से 90 अगर ज़ीरो से डिवाइड करें तो फिर क्या आएगा, ये अनडिफाइंड वैल्यू आएगी slope की। इधर slope कितना आएगा, अनडिफाइंड आएगा। अब हमेशा याद रखिएगा कि अगर वर्टिकली है, राइजिंग हमारी बिल्कुल स्ट्रेट वर्टिकली है, तो slope हमारा अनडिफाइंड होगा। ये आगे जाके आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी। अभी अब ये देखिए, अब slope, अब एंगल जो है इस तरफ आ गया, सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया, एंगल 90 से बढ़ गया है, तो सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, एक्स जो है हमारा नेगेटिव होता है, एक्स इस तरफ, रन जो है रन इस तरफ को जा रहा है, minus one, minus two, minus three, और ये जो है वाई जो है ये भी, ये इस तरफ आ रहा है, ये पॉजिटिव है, तो एक चीज़ पॉजिटिव और एक चीज़ नेगेटिव। अगर यहाँ पर राइजिंग जो है, राइजिंग क्या है, राइजिंग पॉजिटिव आ रही होगी। अब मैं सेकंड क्वाड्रेंट की बात कर रही हूँ, राइजिंग क्या है, पॉजिटिव जा रही है, लेकिन रन की वैल्यू नेगेटिव में होगी। यहाँ पर रन जो होगा वो नेगेटिव होगा और राइजिंग क्या है, पॉजिटिव। कोई भी एक चीज़ पॉजिटिव और एक चीज़ नेगेटिव हो तो आंसर नेगेटिव ही आएगा। आप जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अपना ग्राफ का तो फिर आप देखिएगा जब भी सेकंड क्वाड्रेंट की बात हो रही होगी, यहाँ से कोई लाइन होगी जो भी इस क्वाड्रेंट के अंदर होगी तो नेगेटिव वैल्यू होगी, क्योंकि एक चीज़ पॉजिटिव है और एक चीज़ नेगेटिव है। पॉजिटिव नेगेटिव slope हमारा हमेशा नेगेटिव ही आएगा। अब हम आते हैं जब इधर आ गए, अब थीटा जो है हमारे पास कितना हो गया, 180 डिग्री। अगर थीटा हमारे पास 180 डिग्री है, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर रन तो हो रहा है लेकिन राइजिंग नहीं है। रन तो हो रहा है लेकिन राइजिंग बिल्कुल भी नहीं है। तो इस जब ऐसा होता है कि 180 है, 180 और राइजिंग जो ये जो है, फिर हमारे पास क्या आंसर आएगा, ये ज़ीरो ही आएगा। जैसे इधर था कि रन तो हो रहा है लेकिन राइजिंग नहीं है, जब ये ज़ीरो था तो slope हमारे पास ज़ीरो ही आया। अब जब ये 180 डिग्री है तो slope हमारे पास ज़ीरो ही आएगा। अब हम आते हैं थर्ड क्वाड्रेंट पे। सपोज करें ये इधर को आ रही है, अब इसने यहाँ पे कुछ एंगल बनाया है, ये जो है ये एंगल, अब इधर देखिए थर्ड क्वाड्रेंट में आने के बाद यहाँ पर इस एंगल की वजह से ये जो है हमारा रन जो है ये नेगेटिव हो रहा है, रन नेगेटिव है, लेकिन हमारा जो वाई एक्सिस है ये भी नेगेटिव है, एक चीज़ नेगेटिव है। अब ये नेगेटिव है हमारा, रन भी नेगेटिव आ रहा है, नेगेटिव, और राइजिंग, राइजिंग भी नेगेटिव है क्योंकि नीचे की तरफ को आ रहे हैं, ये भी नेगेटिव है, और हमारा ये भी नेगेटिव है, रन भी नेगेटिव है, दोनों चीज़ें नेगेटिव आ रही हैं। तो ये देखिए हमारा slope क्या आएगा, हमारा slope नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल हो जाएंगे तो पॉजिटिव आ जाएगा। <clears throat> Third quadrant हमेशा पॉजिटिव वैल्यू आएगी। जब भी कोई लाइन थर्ड क्वाड्रेंट में होगी या फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगी तो याद रखिएगा इस पे भी पॉजिटिव है और थर्ड भी पॉजिटिव है। अब आगे बढ़ें, अब ये कह रहे हैं यहाँ पे आ गई, अगर ये 270 डिग्री ले लें, सेवेंटी डिग्री पे क्या होगा, वही कंडीशन होगी जो नाइन्टी डिग्री पे थी। जो नाइन्टी डिग्री पे था कि बिल्कुल वर्टिकल पोजीशन है, स्ट्रेट है, तो ये क्या होगा, <clears throat> जैसे नाइन्टी पे था slope, अब यहाँ पे देखिए ये टू सेवेंटी पे है अगर, तो रन जो है, रन बिल्कुल भी नहीं हो रहा, ज़ीरो पे है, रन ज़ीरो है। जब भी, अ, नाइन्टी, जैसे नाइन्टी ज़ीरो से डिवाइड किया था तो अनडिफाइंड वैल्यू थी, इसी तरह टू सेवेंटी को तो ये भी अनडिफाइंड वैल्यू होगी। ये अब चीज़ें जब आप क्वेश्चंस करेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाएगी। अब हम आते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट पे। फोर्थ क्वाड्रेंट में ये देखिए, अगर कोई लाइन फोर्थ क्वाड्रेंट से गुजर रही है, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो रन है, रन पॉजिटिव की तरफ जा रहा है और राइजिंग कैसे हो रही है, राइजिंग नेगेटिव की तरफ हो रही है। एक चीज़ पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, राइजिंग नहीं, राइजिंग नेगेटिव है, राइजिंग नेगेटिव जा रही है और रन जो है ये पॉजिटिव जा रहा है, तो हमारा जो वैल्यू आएगी वो भी नेगेटिव ही आएगी। फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। दोबारा से एक दफ़ा समझ लें कि जब भी ज़ीरो पर है तो slope ज़ीरो ही आएगा। इसी तरह वन एट्टी पे है तो भी, क्योंकि हाइट गेन यहाँ पर भी नहीं हो रही, हाइट यहाँ पर भी नहीं है, तो वन एट्टी पे भी ज़ीरो ही आएगा। अब फर्स्ट क्वाड्रेंट में वैल्यू पॉजिटिव आ जाएगी, नाइन्टी पे जब पहुंचा बिल्कुल वर्टिकल है, बिल्कुल वर्टिकल पोजीशन पे है, तो ऐसे में क्या होगा, रन बिल्कुल भी नहीं हो रहा, ज़ीरो पर है और फिर ये अनडिफाइंड वैल्यू होती है। नाइन्टी हो या टू सेवेंटी डिग्री हो, जब भी वर्टिकल पोजीशन पे है, इसमें बिल्कुल हाइट स्ट्रेट नाइन्टी का एंगल या टू सेवेंटी का बना रहा है तो अनडिफाइंड slope आएगा। slope कैसा आएगा, अनडिफाइंड। ज़ीरो और वन एट्टी पर ये, अ, वही आएंगे, ज़ीरो ही आएगा slope. मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को इसके क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी, तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.